जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है लूका की पुस्तक उसका सोलहवां अध्याय और उसका सत्ताईस से उनतीसवां वचन। वचन कहता है, उसने कहा, हे पिता, तब तो मैं तुझसे विनती करता हूं कि तू उसे मेरे पिता के घर भेज दे, क्योंकि मेरे पांच भाई हैं, और वो उन्हें चेतावनी दे, कहीं ऐसा ना हो कि वे भी इस पीड़ा के स्थान में आए। परंतु इब्राहीम ने कहा, उनके पास मूसा और नबी हैं, वे उनकी ही सुने। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरा वचन अद्भुत है। दोस्तों, परमेश्वर ने यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के द्वारा इस संसार में अपनी नई वाचा को भेजा। उसकी नई वाचा क्या है? उसके अनुग्रह के द्वारा और विश्वास के द्वारा हम आशीष पाएं। उसका अनुग्रह हमें कब मिलेगा? जब हम पश्चाताप करते हैं, जब हम पूरी तरीके से पश्चाताप करते हैं, जब हम एहसास करते हैं कि हम परमेश्वर के विरुद्ध हमने पाप किया है, हमने वो पाप किया जो परमेश्वर के विरुद्ध है और हमें परमेश्वर की ज़रूरत है। जब आप इस गहरी सोच से, इस गहरे विचार से जब आप परमेश्वर के करीब आते हैं और जब आप पश्चाताप करते हैं और परमेश्वर को मांगते हैं अपने जीवन में, परमेश्वर की उपस्थिति को अपने जीवन में पहला स्थान देते हैं और जब उसके सामने हाथ फैलाते हैं तो परमेश्वर आपके अनुग्रह, अपने अनुग्रह के द्वारा आपको आशीष देता है। और तब परमेश्वर विश्वास का वरदान आपके दिल में डालता है और वह विश्वास आपको आशीष देता है। इसलिए इफिसियों दो का आठ कहता है, क्योंकि विश्वास के द्वारा अनुग्रह ही से तुम्हारा उद्धार हुआ है और यह तुम्हारी ओर से नहीं वरन परमेश्वर का दान है। इसका मतलब परमेश्वर के अनुग्रह से ही नहीं, आपका विश्वास भी बहुत कीमती है आपके उद्धार को पाने के लिए। परमेश्वर का अनुग्रह तो पूरे जगत के लिए था, लेकिन उद्धार किसने पाया है? जिसने विश्वास किया है। इसलिए यहां पर उस धनी व्यक्ति की चर्चा हो रही है। वो धनी व्यक्ति जो इस समय नरक में है, वो जान चुका है कि परमेश्वर की महिमा क्या है, वो जान चुका है कि परमेश्वर कौन है, वो जान चुका है कि उसने पाप किया है, लेकिन कब उसने जाना? नरक में आकर। Bible हमें बताती है, इसीलिए यीशु मसीह धरती पर आया और उसने कहा कि तुम जब परमेश्वर की योजना को, परमेश्वर के नियमों को जानो और इसी धरती पर रहते हुए जानो, ताकि तुम नरक की दशा में नरक की पीड़ा से बच सको। यहां पर यह धनी व्यक्ति जिसको परमेश्वर ने सब कुछ दिया था, परमेश्वर ने उसे औहदा दिया था, मान दिया था, सम्मान दिया था, पैसा दिया था, खाना दिया था, अद्भुत हर चीज दी थी, लेकिन वो परमेश्वर के नियम को भूल गया, वो परमेश्वर को भूल गया। और उसका, उसके साथ उसकी चौखट में रहने वाला वो भिखारी लाजर जो कोढ़ी था, उसके साथ ही कौन थे? कुत्ते।
मक्खियां भिनभिनाती थीं, वो चाटता था अपने जख्मों को, उसके कुत्ते उसके जख्मों को चाटते थे। लेकिन उसने परमेश्वर को नहीं भूला। वो परमेश्वर के नियमों पे चला, वो परमेश्वर के अनुग्रह को जानता था, इसलिए उसने विश्वास नहीं खोया। यहाँ पर ये जो धनी व्यक्ति है वो कह रहा है कि मैं जान गया हूँ और मैं जान गया हूँ, इसलिए इब्राहिम से कह रहा है, दुहाई दे रहा है कि मेरे घर में किसी को भेजो, जो मेरे भाई ज़मीन पर हैं, जो जिंदा हैं, वो जाने कि प्रभु कौन है। दोस्तों, जब हम प्रभु को पा लेते हैं, जब हम परमेश्वर के अनुग्रह को जान लेते हैं, जब हम उसके आशीषों को, उसकी क्षमा को प्राप्त कर लेते हैं, तो हमारा मन भी यूं ही कहता है कि हमारा भाई जाने है, हमारा हमारा बेटा जाने, हमारा पड़ोसी जाने, हमारा दोस्त जाने, हमारी चाची, हमारी मामी जाने कि प्रभु कौन है, पाप क्या है। दोस्तों, बहुत ज़रूरी है जिस तरीके से वो धनी व्यक्ति नरक में जाकर प्रार्थना कर रहा है, हमें इस धरती पर रहकर अपने भाई बहनों के लिए प्रार्थना करनी है। और सिर्फ प्रार्थना ही नहीं करनी है मेरे भाई, हमें कदम उठाकर जाना है। हमें व्यवस्था, हमें अपने काम को, अपने काम को पहला, ये काम जो सुसमाचार है इसको पहला दर्जा देते हुए उन तक पहुंचना है। जो नरक के वासी हैं उनको बताना है, चाहे वो आपके कितने करीब हो, चाहे वो आपके दूर हो, चाहे वो आपके दुश्मन ही क्यों ना हो। इसलिए यीशु कहता है कि अपने दुश्मनों से प्यार करो ताकि तुम उस तक वो सुसमाचार पहुंचा सको जो सच्चा है, जो उसका जीवन बदल सकता है, जो उसको आशीष दे सकता है, जो उसको परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा उसे सुख और आशीष और उद्धार दे सकता है। इसलिए दोस्तों, बहुत ज़रूरी है कि हम वो जो आपका धनी व्यक्ति था वो नरक में जाके पछताया, हम यहीं पर पश्चाताप करें और यहीं पर उस पश्चाताप के द्वारा अनुग्रह पाकर अपने दोस्तों, अपने करीबों को, अपने अपने सगे संबंधियों को इस उद्धार के बारे में बताएं और नए नियम के बारे बारे में बताएं, नई वाचा के बारे में बताएं जो यीशु मसीह के द्वारा यूहन्ना बपतिस्मा के द्वारा यहाँ पर आई है। क्योंकि फारसी उस नई वाचा को नहीं जानते थे, वो नहीं समझते थे, वो वो नहीं मानते थे, इसलिए वो, वो यीशु मसीह के विरुद्ध थे। आइए हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, तू महान है, तेरी योजना अद्भुत है परमेश्वर। हम सब तेरी योजना को जाने, समझे और उस पर चले परमेश्वर, और पूरी तरीके से तेरे ही वचन, तेरी आत्मा के द्वारा हम जब किसी से सुसमाचार कहें मेरे भाई, दया कर परमेश्वर, उनके जीवन को बदल दे परमेश्वर। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। प्रार्थना अपने सुनने को कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन।